तुम्हारे करुणा की प्रेम बर्सा सुही की किस्से मत चमक रही है कीत आपको याद आ गया होगा कौन सा? रचाह स्रिष्टी को जिस प्रहूने वही ये स्रिष्टी चला रहे है रचाह स्रिष्टी को जिस प्रहूने वही ये स्रिष्टी चला गुर्देव भगवाने की है गुरू को मानने बाला बुद्धु नहीं बुद्ध होता है गुरू कोई व्यक्ती नहीं है गुरू व्यक्तत है और जितने आज कथा सुन रहे एक बात जिन्दगी में नोट करके जाना तीन के चर्णों में जीवन समर्पत कर देना मा, बाप और गुरू यही धर्ती के भगवाने यह धर्ती के इश्वर हैं याद रखना बहुत से लोग कहते हैं गुरू जी बहुत लोग आलोचना करते हैं क्या करें जितने युवान यहां पर वेटे हैं न आपकी कोई आलोचना करता है आप मौन हो जाओ आलोचना का जबाब है मौन सहना सीखो, बढ़ना है तो सहो बढ़ने की अगर तुमारे अंदर उडान भरने की गुरामत मानिये बाद आपने कभी सफर किया हो ट्रेन पर कितना भी लगेज ले जाओ, कभी ट्रेन बाला तौलता है लगेज को बोलिये, हाँ या ना बस में कितना भी लगेज यानी सामान ले जाओ क्या वो तौलता है नहीं लेकिन एरोपलेन हबाई जहाज पर जब भी तुम चड़ोगे वो तौलेगा लगेज कितना हाँ जी या ना जी बोलो ना हाँ जी क्यों? क्योकि जिन्दगी में जिस्से उरना पढ़ता है न उसे अपने साथ सामान कम लेकर चलना पढ़ता है कोई आलोच ना कर रहा तो करने दो तुम्हें अगर उड़ना है तो तुम मौन होना और सहना सीख जाओ सहन सील बनो मौन को में वो तागत है कि किसी भी सप्त्रू को प्रास्त किया जा सकता है आप घपना जाते हो कोई कुछ बोलता है तम-तमा जाते हो पतका भाव अपने बल को दिखाने लगते हो करना बलका प्रियोग करना ही है तो जिन्दिगी में सफलता पाने के लिए बलका प्रियोग करना बहुत आंगे बढ़ना है तो अपने बलका प्रियोग किसी के पीछे मत पड़ो आजकल जिन्दिगी में आप लोग सबसे ज़्यादा उर्जा आसपास आलोचना करने बाले लोगों में तुम खर्च कर देते हो कौन क्या कह रहा इसने ऐसा क्यूं कहा इसने मुझे पर हसा क्यूं इसने मुझे डाटा क्यूं इसने मेरी अवहिलना क्यूं की इसकी वज़ा है तुम अपनी उर्जा का दोहन उर्जा का संवोधन करके उर्जा को खर्च करना सीखना है अपने कर्टब में, अपने कर्म में, अपने लक्ष को पाने में लगाओ और उसको जबाब देना ही है तो काम करके दिखा करके आप उसको जबाब दो बुरा मत मानिये मेरे साधू अपनी जिंदिगी में आधे से ज़्यादा लोग इसलिए परिसान रहते हैं लोगों ने क्या कहा लोग जब तक हम तुम मरोंगे नहीं न तब तक कहेंगे जिस दिन मर जाएंगे उस दिन समझना अब बात में बंद जो जिन्दा है उसकी निंदा है लोगों निन्दा के लिए तो भगवान राम को नहीं छोड़ा और हनमान जी से ये कला सीखने को मिलती है हनमान जी पर कौन हस रहा लंका में रामर के दर्बार में हनमान जी खड़े है लोग ताली बजा रहे हो हो बंदर पकड़ गया कोई ताली बजा रहा है कोई धक्का मार रहा है बंदर पकड़ गया बंदर की पूछ में आग लगेगी हनमान जी जबाब नहीं देते बोले रुख जाओ भाई साब बापू मेरा भी टैम आएगा तब बताऊंगा जब हनमान जी का टैम आया आग लग गई अब अनमान जी समझ गए हमारा मोका है तो देब पूँच पे पूँच जिसने एक बार ताली मजाई की थी उसको डबल पूँच जिंदगी में जबाब देना सीखना है ना तो टैम से जी हो अब ही नहीं अपना टैम आएगा तब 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 आई यह कथा तो मैं बहुत कुछ दे कर जाएगी इस कथा को अगर तुम जिंदगी में सहलोगे ना सहना सीख जाओ मान होना सीख जाओ और करतब पत पर बढ़ते जाओ बुलंदिया कामियाबिया तुमको चूमेगी बढ़ो हम किसी और की क्या कहें हम अपनी जिंदगी के निजनमों कहते हैं रोज हमारे लिए दो-चार लोग बोलते रहते हैं कोई YouTube खोल कर बोलता है कोई मंच लगा कर बोलता है कई अनुसन करते हैं कई जो हमारे आज पास लोग हैं वो कहते हैं गुरू जी क्या करना हम उनका बापू अभी अपना टाइम नहीं है अभी नहीं बोल ला है फिर बोलेंगे जब अपना टाइम आएगा बताएंगे इसाब किताब देना है क्योंकि ये तो हमारे इस्ट ने भी सिखाया हनमान जी का जब दाव लगा तो एक भी घर नहीं छोड़ा लंका में एक भी घर नहीं एक विवीशन कर रहना ही केबल विवीशन जी का छोड़ा उनका भी क्यों छोड़ा क्योंकि उनके घर से कोई चंदा नहीं आया उनके घर से कुछ भी material नहीं आया हर्मान जी की पूँच जलाने के लिए बाकी सब के घर से आया तो हमारे इश्ट भी इतने प्यारे हैं कि पहले सहिन किया, मान किया जब जलाया तो ऐसा जलाया उलट पलट लंका समझारी आप भी जो कथा सुनने हैं हमारी प्राथना है व्यास स्पीट से बाहर भी सुनने हैं बहुत से लों केते गुरु जी कथा में टाइम बरबाद होता है क्या फायदा है अरे मेरे प्यारे, तु कथा कभी मत छोड़ना कथा सुनने आया कर, बैठा कर जिन्दगी में तु अगर कथा में एक भी सुत्र पर चल जाएगा न तेरी जिन्दगी में चार चांद लग जाएगा साधू हमारा एक सुत्र है आप सब विद्वान बैठे हो, किसी ने हमें सुनाई थी कुछ पंक्तियां दुनिया को खिलाने वाला, अकसर भूंका सोता है दुनिया को हसाने वाला, अकसर अकेले में रोता है तुमारी महेंगी गाड़ी चलाने वाला, अकसर लिकसे से घर जाता है लाखों करोडों का बंगला बनाने वाला अक्सर बिना चटके सोता है यह जिंदगी का सूत्र है जो बहुत हसरा आना बहुत दर्द छिपा बैठे उसने जिंदगी बहुत घाव है उसकी जिंदगी में बहुत घाव अब जब हम आ रहे थे न बहुत से युवान बच्चे, सब बच्चे, गुरू जी सिताराम धक्का खा रहे, जो पुलिस कर्मी लगे विचारे वो भी परेसान, खुद भी धक्का खा रहे, लेकिन उनका भाव है कि एक बार गुरू जी से मिल ले, हमें भी बहुत दुख होता कि हम मिले, हमें भी लगत कि हम पकड़े हाँ, हमें भी लगता कि उसको कुछ सुनाएं, हमें भी लगता कि उसका कुछ बताएं, पर मजबूरी हो जाती, तुम लोग निरास मत होना, आज नहीं तो कल जरूर मिलेंगे पक्का है मिलेंगे और हम तुम्हें सासरीर मिल पाएं ना मिल पाएं हमारी जो साधना है हमारे उपर जो हमारे गुरू की कृपा है न तुम निरास मत हो न इस बात को बिलकुँ नोट कर ले न तुम हमसे मिलने नहीं हमारे गुरू की कुपा से मिलने चले आए